विवेक अग्निहोत्री की फिल्म कश्मीर फाइल्स पर जमकर हंगामा मचा हुआ है। कहीं फिल्म का विरोध हो रहा है तो कहीं जबरदस्त समर्थन है। इसी फिल्म पर पहली बार कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला ने विस्तार से आज तक से बातचीत की है। देखिए फारूक अब्दुल्ला ने इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा।
डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जी, ये मूवी कश्मीर फाइल्स तो रिलीज हो गया, आपका व्यूज क्या है इसमें, क्या हो गया इसके?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि वो बहुत वक्त, बहुत खराब वक्त था। नब्बे में जो हुआ वो एक साजिश थी। उस साजिश को किसने किया, एक कमीशन बिठाइए, उसमें पता लगेगा कि कौन-कौन उसके जिम्मेवार हैं। जरूर फारूक अब्दुल्ला पे हाथ उठाए जा रहे हैं, उंगलियां उठाई जा रही हैं। फारूक अब्दुल्ला इतना जिम्मेवार नहीं है। जिम्मेवार वो हैं जो उस वक्त दिल्ली में राज कर रहे थे, वो हैं जिन्होंने यहाँ पे उस आदमी को भेजा था, जिन्होंने इनको फैसिलिटेट किया यहाँ से ले जाने के लिए। यहाँ पे अफसोस से मुझे ये कहना पड़ता है, यहाँ कश्मीरी पंडितों ने भी बड़ी कीमत इसकी अदा की है, यहाँ के सिखों ने भी की है, यहाँ के मुसलमानों ने भी की है। मैं समझता हूँ अगर इस चीज़ को सुलझाना है तो हमने दिलों को जोड़ने की बात करनी है। इस फिल्म को दिल जोड़ नहीं रही है, ये फिल्म दिलों को तोड़ रही है और सारे मुल्क में एक आग लगा रही है। इस आग को अगर हम बुझाएंगे नहीं तो ये आग सारे देश को एकदम शोले की तरह उड़ा देगी। हमें दिल को जोड़ना चाहिए।
वो बोल रहे हैं सिचुएशन इतने खराब से नब्बे से पहले जब आप मुख्यमंत्री थे उसी टाइम पे रुबाया के इसकी किडनैपिंग भी हुई थी, ये आतंकवादी भी।
जहाज भी गया। देखिए, मैं ये कहता हूं कि खुदा का शुक्र है दुलत जिंदा है, जो उस वक्त यहाँ पे आईबी का चीफ था। हमारे आरिफ मोहम्मद खान साहब जिंदा हैं जो गवर्नर हैं केरला के। मूसा रजा जिंदा हैं जो हैं हमारे चीफ सेक्रेटरी थे उस वक्त और वो चेन्नई में हैं। इनसे पूछिए कि कौन जिम्मेवार है। अगर ये लिखेगा इनको कि फारूक अब्दुल्ला जिम्मेवार है, मैं तैयार हूं, मुझे जहां भी ये चाहे फांसी दे दें, मगर वो कमीशन बिठाइए जो ये देखेगा कि सही कौन है, किसने चिट्टी सिंह पोरा किया, किसने इनको यहां से निकाला, किसने वो हमारी बहनों का रेप किया कुपवाड़ा में, किसने गोलियां चलाई जो मस्जिद से लोग निकल रहे थे, वो वो बिजबिहाड़ा हो, वो डाउनटाउन हो, वो सोपोर हो, वो शोपियां हो, इसका मालूम कीजिए, वो मालूम कीजिए क्या कौन जिम्मेवार है।
आप बता रहे उसी टाइम पे रुबैया साहब सही टाइम पे आपने क्या किया उसमें, आपने इस्तीफा दिया या क्या निगोशिएट करने?
मैंने इनसे कहा, आरिफ मोहम्मद खान साहब भी आए थे और गुजराल साहब भी आए थे। मैंने इनके सामने अपने दुलत साहब को और चीफ सेक्रेटरी को रखा।
मूसा रजा को बोलिए इनको असली बात क्या है। मैंने इनसे कहा मत छोड़िए इनको, अगर आप इनको छोड़ेंगे तो फिर last nail of Indian coffin यहाँ पे होगा और शुरू हो जाएगा आपके लिए मुसीबत। नहीं माना। जब जहाज ले गए कंधार और उनको ले गए यहाँ से, वो जो है हमारे लोगों को तीन को यहाँ से ले गए, मसूद अजहर और वो दूसरे।
मसूद अजहर और।
मैंने उनसे कहा मत करिए ये, माना। मैंने उनसे कहा क्या हम कुर्बानी नहीं दे सकते मुल्क के लिए? क्या हम इतने कमजोर हैं? क्या हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते? अगर मिलिटेंसी लड़ना है तो फिर पूरी तरह से लड़ना है। नहीं माना। बीजेपी की सरकार थी, उन्हें जहाज में गए उनको लेकर, और मैंने इनसे कहा ये आपके लिए एक ऐसे मुसीबत खड़ी करेगा जो आज तक हम इसको देख रहे हैं। आज ये कह रहे हैं 370 से ये हुआ है। मैं इनसे पूछता हूं 370 को आज कितने साल हो गए खत्म हुए? क्या मिलिटेंसी खत्म हुई? क्या आज बम नहीं पड़ रहे हैं? क्या यहां लोग मारे नहीं जा रहे हैं? वो पुलिस वाले हों, वो सिटीजन्स हों, वो हिंदू हो या मुसलमान हो, नहीं मारे जा रहे हैं? क्या बंद हुआ?